नमस्कार दोस्तों, मैं Harish Yadav स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरे सभी प्यारे दर्शकों का। आज हम आपको बताने वाले हैं ऑनलाइन देशी मुर्गी पालन ट्रेनिंग के बारे में। ये जो हमारी ऑनलाइन देशी मुर्गी पालन ट्रेनिंग है जो 15 सितंबर से शुरू होने वाली है, पाँच दिवसीय ट्रेनिंग का आयोजन जो है वो हम ऑनलाइन करने जा रहे हैं। ऑनलाइन का मतलब है कि जो हम जूम ऐप या गूगल मीट ऐप के माध्यम से इस ऑनलाइन ट्रेनिंग को कंडक्ट कराते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह जो ट्रेनिंग है उन किसान दोस्तों के लिए बहुत ही ज़्यादा या उन दर्शकों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है जो बकरी पालन कर रहे हैं, पशुपालन कर रहे हैं या खेती किसानी का काम कर रहे हैं और एक साइड में इनकम चाहते हैं और जैसे बकरी पालन कर रहे हैं तो उनके लिए तो ये ट्रेनिंग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है, क्योंकि देसी मुर्गी पालन करके भी वो एक अच्छा लाभ कमा सकते हैं और एक साइड इनकम जो जनरेट कर सकते हैं। और यह ट्रेनिंग उनके लिए भी बहुत कारगर होने वाली है जो कि देसी मुर्गी पालन को ही एक आय का जरिया बनाना चाहते हैं, क्योंकि कम पूंजी में शुरू होना वाला व्यवसाय है ये। तो बिल्कुल आप इसमें हिस्सा लेकर देसी मुर्गी पालन के बारे में या मुर्गी पालन के बारे में बारीकियां आप सीख सकते हैं। इस ट्रेनिंग में हम दोनों चीज़ों के बारे में बताते हैं, आपको ब्रॉयलर फार्मिंग के बारे में बताते हैं, साथ ही साथ आपके देसी मुर्गी पालन के बारे में भी बताते हैं कि कौन-कौन सी नस्लें हैं, कौन-कौन सी नस्लों पर बेहतर काम किया जा सकता है और कौन-कौन सी किस्में हैं जो देसी मुर्गी पालन के जो अच्छा लाभ कमा कर दे रही हैं। इस ट्रेनिंग में हम आपको सिखाएंगे किस तरीके से आपको अपने यहाँ पर पूंजी का निवेश करना है, शेड का निर्माण किस तरीके से करना है, चूज़ों को किस जगह से लेकर आना है, डे वन ओल्ड जो चूजे होते हैं उसमें कौन सी वैक्सीन करी जाती है, उसका मैनेजमेंट किस तरीके से होता है, फिर डे वन ओल्ड से फिफ्टीन डेज़ तक के चूजे हो जाते हैं उनको क्या-क्या देना है, कब कब देना है, कौन-कौन सी वैक्सीनेशन करने हैं, फिर पंद्रह से तीस दिन में कौन-कौन से फीड उनको दिए जाते हैं, इसके बारे में डिटेल में जानकारी। और फीड की बात मैंने कर दी है तो हम अपने फीड कॉस्ट को किस तरीके से हम कम कर सकते हैं इसके ऊपर भी जानकारी दी जाती है कि आप किन किन चीज़ों का उपयोग करके घर पर ही अपने यहाँ पर फीड तैयार कर सकते हैं और अपनी फीडिंग कॉस्ट को कम कर सकते हैं। क्योंकि आप देख ही रहे हैं डे बाय डे जो फीडिंग कॉस्ट है, चाहे वो किसी भी आ, हम पशुपालन के किसी भी क्षेत्र को पकड़ें, चाहे वो बकरियां हो, चाहे वो गाय हो, चाहे वो भैंस हो या इवन मुर्गियां हो, सभी का दाना जो है दिन प्रतिदिन महंगा होता जा रहा है और यहाँ पर पालन जो है वो हम जैसे किसानों के लिए दूभर होता जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात है कि फीडिंग कॉस्ट को किस तरीके से मैनेजमेंट करना है।
अब आप ब्रूडिंग की बात कर लेते हैं कि यार मैं एक day day one old chicks जो होता है उसको किस तरीके से ब्रूड किया जाता है, ब्रूडिंग पीरियड कितना होता है, कितना टेम्परेचर होता है, कितना मेंटेन करना होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में। फिर अलग अलग मौसम में कौन कौन सी समस्याएँ आती हैं तो उसका मैनेजमेंट किस तरीके से होना चाहिए, फार्म को डिसइनफेक्ट डिसइनफेक्टेंट किस तरीके से करना चाहिए, फिर आपके एरिए में कौन सी नस्ल का पालन बेहतर होगा, अंडे के लिए कौन कौन सी नस्लें पाली जाती हैं, देसी में कौन सी होती हैं, या जो अंडे वाली मुर्गियां होती हैं उनकी देखरेख किस तरीके से करनी चाहिए और उन मुर्गियों से किस तरीके से हम ज़्यादा से ज़्यादा अंडे ले सकते हैं, इसके ऊपर पूरी जानकारी दी जाती है। क्योंकि बहुत सारी मुर्गियाँ हैं जो लगभग डेढ़ सौ से दो सौ अंडे देती हैं, पर क्या कोई भी किसान 200 अंडे ले पा रहा है? आपने कभी अगर अपने यहाँ पर भी सर्वे करते हैं तो आप ये ज़रूर बात अपने दिमाग पर रखिए और उनसे पूछिए कि आपकी एक मुर्गी एक टाइम पीरियड पर कितने अंडे देती है। कहने को तो वो 200 देती है, परंतु क्या आप उसे ले पा रहे हैं? तो इसी बात के ऊपर गौर करते हुए डिटेल में जानकारी दी जाती है कि एक्चुअल रीज़न क्या होते हैं उस मुर्गी के अंडे ने ना दे पाने के। कौन सी मुर्गियां जो है वो मीट पर्पस से पालना ज़्यादा बेहतर होगा, कौन सी मुर्गियां होंगी जो अंडे पर्पस से पालना बेहतर होंगी, इनके ऊपर जानकारी दी जाती है। फीड किस तरीके से घर पर तैयार करना है, इसके ऊपर जानकारी दी जाती है। फिर आ, मार्केटिंग, सबसे बड़ी बात, आप मा, माल तैयार कर लेते हैं तो किस तरीके से अपने आप को तैयार करना है कि यार आपका माल आराम से बिक जाए। बेचना ही सबसे बड़ी कला होती है, जिसने बेचना सीख लिया तो वो आराम से कहीं किसी भी चीज़ पर अगर वो जाता है तो वो आराम से आ, सफल हो जाता है। यहाँ पर आपकी स्किल काम करती है, तो उसको हम किस तरीके से आपको गाइड करते हैं कि आपको किस तरीके से अपने यहाँ पर तैयारी करके रखनी है ताकि जिस दिन आपका माल तैयार हो, बिल्कुल रेडी टू सेल हो, तो आप आराम से उसे बेच सकें, कोई भी आपको रुकावट ना हो। क्योंकि जब मुर्गियाँ तैयार हो जाती हैं तो दिन प्रतिदिन उनका खर्चा जो है वो बढ़ता चला जाता है। मतलब हम कहें तो पूरा विस्तार से आपको मुर्गी पालन के बारे में जानकारी दी जाती है। हमारे जो ट्रेनर हैं या जो मास्टर हैं या जो हम कह सकते हैं जो ट्रेनर, जो हमारे मास्टर ट्रेनर हैं वो विजय सर, जो कि पिछले दस सालों से लगातार नरसिंहपुर में विजय पोल्ट्री फार्म चला रहे हैं और अलग-अलग जो इंस्टीट्यूट हैं, हम कह सकते हैं जो संस्थान है, वहाँ से ट्रेनिंग लिए हुए हैं और लगातार अभी भी लेते रहते हैं। तो उनका अनुभव हम लेते हैं और उनसे ही हम आ, कोशिश करते हैं जानने की। और सभी दर्शकों को मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस ट्रेनिंग के दौरान तो हम जो चीज़ें हैं, जो आपके डाउट्स हैं वो क्लियर करते ही करते हैं, परंतु आपको एक लाइफ टाइम एक्सेस मिल जाता है हमसे जुड़ने का और अपनी समस्याओं को हमसे साझा करने का। आपका एक ग्रुप बन जाता है जिससे आप अपनी समस्याओं को इन फ्यूचर अगर आप मुर्गी पालन करना चाहते हैं, अगर वो आ रही हैं या मुर्गी पालन के बारे में सोच रहे हैं, उसके बारे में भी हम डिटेल में जानकारी उसके ऊपर देते रहते हैं। समय समय पर वहाँ पर वो एक्टिव रहते हैं।
फिर मैं अगर बात करता हूँ कि ट्रेनिंग ट्रेनिंग फ़ीस के बारे में, तो ट्रेनिंग फ़ीस जो होने वाली है वो मात्र पाँच सौ रुपये पाँच दिनों की ट्रेनिंग फ़ीस होने वाली है। आप डे वन से लेकर पाँच दिनों तक पूरा शेड्यूल आपको बता दिया जाएगा। और फिर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रॉपर नोट्स भी दिए जाते हैं। आपको कहीं पर नोट्स नहीं मिलते होंगे, गैर सरकारी संस्थान जो होते हैं वो नोट्स नहीं दे पाते हैं क्योंकि उनके पास ऐसी अरेंजमेंट नहीं होती है। हम आपको प्रॉपर नोट्स भी देंगे कि day one old day one old को चिक्स को किस तरीके से मैनेज करना है और जब तक वो चूजा या जब तक वो मुर्गी आपके फार्म पर रहेगी तब तक आपको क्या चीज़ें, क्या-क्या चीज़ें लगने वाली हैं वो आपको बाकायदा नोट्स मिल जाएंगे। तो उस, उससे भी आपको काफ़ी अच्छा गाइडेंस मिल जाएगा। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस ट्रेनिंग में हिस्सा लेकर इसका लाभ उठाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन भी हम जैसे किसानों तक पहुंच सके और उस वो भी इस ट्रेनिंग का हिस्सा बन सकें। तो आशा करता हूँ ये जो जानकारी है आपको पसंद ज़रूर आई होगी। और ट्रेनिंग डेट मैं बता देता हूँ, 15 सितंबर से लेके या 16 सितंबर से लेके आपको 20 सितंबर तक की ऑनलाइन क्लासेस देने दी जाएंगी। डेली दो घंटे, डेढ़ से दो घंटे की क्लासेस रहेगी। शाम के समय रहती है जिसमें सभी लोग जो अपना जो कुछ जॉब वाले लोग भी होते हैं वो भी अपना जॉब या किसी नौकरी को कर कर वो घर पर आ जाएं और आराम से फिर हम उस क्लास को कंडक्ट कर सकें। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you, thank you very much.